नमस्कार, मैं प्रेम, आप देख रहे हैं bihar samvaddata। काराकाट loksabha chunav को लेकर आज हम बात करने वाले हैं अमिताभ दास सर, जो पूर्व आईपीएस रह चुके हैं। इन्हीं से जानेंगे कि उपेंद्र कुशवाहा का कहना है कि मोदी जो हैं, जिनके ऊपर उनका आशीर्वाद रहता है, वो जो चुनाव है जीत जाता है। क्या मोदी मैजिक फिर काराकाट में चलने वाला है?
देखिए, इस बार तो मोदी लहर का कोई अता पता ही नहीं है। उपेंद्र कुशवाहा कुछ मतलब दूसरी दुनिया में रह रहे हैं। 2014 में मोदी लहर दिखती थी, 2019 में भी पुलवामा कांड के बाद कुछ कुछ लहर दिखाई देने लगी, लेकिन इस बार तो मोदी लहर का कहीं अता पता नहीं है।
जी।
इस बार तो बड़े बड़े मुद्दे हैं बीच में, रोज़गार का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा है, देश के बेरोज़गारों ने ठान लिया है कि प्रधानमंत्री को बेरोज़गार कर देना है। तो इस बार तो मोदी जी की हालत पतली है और उपेंद्र कुशवाहा यदि सिर्फ मोदी के नाम की ताब, का तावीज़ गले में बांध के अपने को सब शक्तिमान समझने लगे तो उनकी गलतफहमी है। देखिए, काराकाट में दर्शकों को मालूम होगा कि एनडीए की ओर से उपेंद्र कुशवाहा खड़े हुए हैं, जो ऐसे राष्ट्रीय लोक मोर्चा के अध्यक्ष हैं, और दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन ने भाकपा माले के नेता को खड़ा किया है, राजा राम सिंह को। तो शुरू में लग रहा था कि दोनों के बीच सीधा मुकाबला होगा, लेकिन बीच में ये पवन सिंह आ गए, जो भोजपुरी फिल्मों के पावर स्टार कहलाते हैं, अभी निर्दलीय लड़ रहे हैं।
जी।
तो एक तरह से तो काराकाट का मुकाबला जो हो गया है वो त्रिकोणीय हो गया है। और एक बात समझ में नहीं आ रही है कि पवन सिंह के नामांकन दाखिल करने के बाद अब तक भाजपा ने उनको पार्टी से क्यों नहीं निकाला है, क्योंकि वो तो भाजपा के मतलब सदस्य थे, उनको तो बाकायदा आसनसोल से भाजपा ने टिकट दिया था, फिर टिकट लौटाना पड़ा।
जी।
तो कायदे से तो अनुशासनहीनता में उन पर कार्रवाई होनी चाहिए थी कि आप भाजपा,
स्टार प्रचारक के नाम भी उनका
हाँ बिल्कुल, तो कायदे से कार्रवाई होनी चाहिए इनडिसिप्लिन के लिए कि आप भाजपा समर्थित उम्मीदवार के खिलाफ क्यों ताल ठोक रहे हैं। तो इससे हमारा ये शक गहराता है कि हो सकता है पर्दे के पीछे, पर्दे के पीछे पवन सिंह की कुछ बातचीत चल रही हो भाजपा आला कमान से, कुछ सौदेबाजी चल रही हो, कोई डील पक्की हो जाए तो हो सकता है पवन सिंह वापस ले ले। जैसे एक जो सन ऑफ bihar थे मनीष कश्यप, है ना, वो bihar ही को बदलने निकले थे, खुद बदल के लौट गए।
मनीष कश्यप। जी।
ऐसा लग रहा था कि एकदम पश्चिमी चंपारण में सर पर कफन बांध के निकले हैं, दूध से नहला रहे नहा रहे थे, क्रांति, हाँ क्रांतिकारी बातें कर रहे थे, सारी माओ की आंखों के आंसू पोंछ रहे थे।
दूध का कर्ज मिटाएंगे।
एक दिन नड्डा जी से मिलने गया, पता चला कि आपको एमएलसी बना दिया जाएगा, तो सब रह गया। जितना चंदा भी उन्होंने जुटाया था चुनाव लड़ने के लिए, वो चंदा भी किसी को वापस नहीं किया। तो एक से एक लोग हैं, युवा और कर्मठ लोग। तो पवन सिंह का भी कुछ वही हो सकता है कि हो सकता है उसने कहा हो कि ठीक है मुझे राज्यसभा भेज दिया जाए, इसका मुझे ठोस आश्वासन मिले तब मैं ना वापस लूँगा, और इसी वजह से भाजपा भी वेट एंड वॉच की स्थिति में है। जी
उपेंद्र कुशवाहा के तरफ से बार बार बयान आ रहा था, अभी भी आ रहा है कि उनको जो है पवन सिंह को बर्खास्त किया जाएगा और नामांकन जो है वो वापस लेंगे। नामांकन भी कर लिए, प्रचार प्रसार भी चालू है, सिंबल भी मिलने वाला है, तो अब कब?
कब ये सब होगा?
वही हमने कहा ना कि अब तो उपेंद्र कुशवाहा को भी चाहिए कि भाई भाजपा भाजपा आलाकमान से बोले कि आपने मेरी क्या हालत बना दी है है ना। भाजपा समर्थित उम्मीदवार मैं हूँ, एक भाजपा ही मेरे खिलाफ लड़ रहा है और आप उसके खिलाफ कुछ कर नहीं रहे। इसे तो उपेंद्र कुशवाहा को ये भी शक हो सकता है कि कहीं मुझे ही ना लंगड़ी मारने की तैयारी हो, है ना। ये भी तो हो सकता है कि आपको याद होगा एक दो साल पहले जेपी नड्डा patna आए थे तो उन्होंने कहा था कि कुछ समय में सारे क्षेत्रीय दल खत्म हो जाएंगे, कहा था ना।
जी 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 जी।
तो कहीं ऐसा ना कि नड्डा वाली रणनीति हो कि जो उपेंद्र कुशवाहा का क्षत्रिय दल है राष्ट्रीय लोक मोर्चा, एक ही सीट मिली है उसको भी हरवा दिया जाए, तो कुछ भी हो सकता है। तो ये तो उपेंद्र कुशवाहा को तो टेंशन दे ही दिया है पवन सिंह ने। और मेरा तो आकलन ये है कि हो सकता है उपेंद्र कुशवाहा और पवन सिंह के बीच के टक्कर में राजा राम सिंह बाजी मार सकते हैं। जी।
पवन सिंह जो है वो भी मोदी के तारीफ करते थम नहीं रहे हैं। उपेंद्र कुशवाहा कह रहे हैं कि मोदी का आशीर्वाद मेरे साथ है।
देखिए, उपेंद्र कुशवाहा तो बोलेंगे कि मोदी का आशीर्वाद मेरे साथ है, क्योंकि वो तो एनडीए के प्रत्याशी हैं और भाजपा समर्थित प्रत्याशी हैं, उनको तो भाजपा ने समर्थन दिया हुआ है। पवन सिंह ने भी अभी तक औपचारिक रूप से छोड़ा नहीं है भाजपा, इस्तीफा उन्होंने नहीं दिया है, ना ही उनको निष्कासित किया गया है।
जी जी।
तो मतलब तकनीकी रूप से तो वो भी मोदी की पार्टी में है। तो ये तो लेकिन थोड़ी अटपटी स्थिति तो जरूर पैदा हो गई कि, कि मोदी के दो भक्त ही आपस में लड़े हुए हैं, राम भक्त राम भक्तों का लंका कांड चल रहा है काराकाट में। जी।
काराकाट का जो रन होगा वो किस तरह का अब बनने वाला है? अब तो पवन सिंह भी नामांकन कर दिए, उपेंद्र कुशवाहा भी कर दिए।
देखिए, यदि पवन सिंह नाम वापस ले लेते हैं, अब ऐसा कुछ नई घटना हो जाती है, तब तो फिर कांटे का मुकाबला हो जाएगा उपेंद्र कुशवाहा और राजा राम सिंह में। लेकिन यदि पवन सिंह रहते हैं मुकाबले में, तब तो उपेंद्र कुशवाहा को वोट कटवा बन के हरा देंगे।
इससे पूर्व पूर्णिया का भी हाल यही हुआ था, जो पप्पू यादव और बीमा भारती के साथ जो हुआ।
जी। जी हाँ, लेकिन पूर्णिया में देखिए पप्पू यादव का बीमा भारती की तुलना में बहुत बड़ा कद है। बीमा भारती तो रातों रात जदयू से राजद में आई थी और सिंबल लेके चली गई, वो तो एक तरह से बाहरी थी।
जी जी जी
और पप्पू यादव पहले भी पूर्णिया के सांसद रह चुके हैं और कई साल से वो पूर्णिया के लिए काम कर रहे थे और प्रणाम पूर्णिया एक उनका अभियान भी था।
जी
फिर उन्होंने तो उनकी पार्टी थी जनाधिकार पार्टी, उसका उन्होंने कांग्रेस से विलय भी कर दिया था। और जब उनको टिकट नहीं मिला तो एक तरह से लोगों की भी सहानुभूति पप्पू यादव के साथ थी।
जी
लोगों को लगा कि ये पप्पू यादव के साथ गलत हुआ कि बेचारे ने अपनी पार्टी का कांग्रेस से विलय कर दिया और टिकट भी नहीं मिला, लालू ने लंगड़ी मार दी।
जी।
तो एक पप्पू यादव के प्रति सहानुभूति का भी माहौल बना था, जिसका फ़ायदा पप्पू यादव को मिला भी चुनाव में। लेकिन काराकाट में ऐसी कोई बात नहीं है, वहाँ तो कोई सहानुभूति वाला फैक्टर किसी भी के लिए भी नहीं है। जी।
धन्यवाद। ये हमारे साथ थे अमिताभ दास जी। इन्होंने साफ तौर पे कहा कि काराकाट का जो चुनाव है वो साधारण तौर पे नहीं, अब त्रिकोणीय हो गया है। और वो जो चुनाव है, जो उपेंद्र कुशवाहा जो माला जप रहे हैं मोदी मोदी का, मोदी मैजिक नहीं चलने वाला है। इसी तरह के तमाम खबरों के लिए बने रहें, देखते रहे bihar samvaddata. धन्यवाद।